नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? जी हाँ, स्वागत है आप सबका आप सबके पर्सनल चैनल Abhi Crick Sports में एक बहुत ही शानदार और खास खबर लेके आ गया हूं। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जी हाँ, अभी ऑस्ट्रेलिया के साथ हो रहे जो सीरीज चल रहा है टेस्ट सीरीज में तो टीम इंडिया जीत चुकी है, अब ओडीआई सीरीज होगा और ओडीआई सीरीज का जो पहला मुकाबला है, पहला मुकाबला में कैप्टन जो है वो आप लोग को Hardik Pandya दिखेंगे, क्योंकि पहला जो मुकाबला है, पहला ओडीआई मैच जो होगा उसमें से रोहित शर्मा जी हाँ नहीं रहेंगे, दूसरे में रहेंगे लेकिन पहले में नहीं रहेंगे। तो पहले में जो कैप्टन है वो Hardik Pandya को बनाया गया, जो सत्रह मार्च को होगा पहला ओडीआई। वहीं Sanju Samson जी हाँ एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार लाजवाब बैट्समैन है और इनको बार बार मौका मिल नहीं रहा है। जी अगर मौका इनको मिल भी रहा है, टीम में जगह मिल रहा है तो प्लेइंग इलेवन में जगह नहीं मिल रहा है, पवेलियन में बैठते हुए नजर आते हैं लेकिन खेलते हुए बल्ले के साथ बहुत कम नजर आ रहे हैं। और Sanju Samson के साथ बार बार ऐसा हो रहा है, मौका नहीं मिल रहा है। अभी श्रेयस अय्यर को इंजरी हो चुकी है, श्रेयस अय्यर को चोट लग चुकी है, जिसके कारण जी हाँ टेस्ट क्रिकेट भी श्रेयस अय्यर नहीं खेल पाए थे लास्ट का मुकाबला। तो जी हाँ श्रेयस अय्यर की जगह रिप्लेस कर दिया गया है Sanju Samson को और Sanju Samson को मौका फिर से टीम इंडिया में मिला है। जी हाँ, वैसे मौका तो Sanju Samson को मिलता है लेकिन प्लेइंग इलेवन में Sanju Samson को जगह नहीं मिलती है। और वहीं Sanju Samson के जितने भी फैंस हैं, टीम इंडिया के जितने भी फैंस हैं, सब चाहते हैं कि Sanju Samson को भी जी हाँ मौका मिले। Sanju Samson भी एक बहुत ही अच्छे बल्लेबाज हैं, आईपीएल में अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। उसी प्रकार से Sanju Samson जो है इनको मौका मिले और ये टीम इंडिया के लिए भी अच्छा परफॉर्मेंस करें, अच्छा खेलें, क्योंकि बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हैं। तो Sanju Samson आप लोगों को खेलते हुए देखने को मिल सकते हैं अगर इनको प्लेइंग इलेवन में जगह मिले तो। जी हाँ, क्योंकि टीम में तो जगह इनको मिल चुका है, स्क्वाड में तो ये शामिल हो चुके हैं। श्रेयस अय्यर की जगह इनको रिप्लेस कर दिया गया है, श्रेयस अय्यर बाहर हो चुके हैं तो Sanju Samson को वापस लाया गया है। वहीं टीम में तो स्क्वाड में तो ये वापस आ गए हैं। अब देखते हैं ओडीआई, जी हाँ ओडीआई जो मुकाबला होने वाला है इसमें प्लेइंग इलेवन में Sanju Samson को जगह मिलता है या नहीं मिलता है। अभी ऑस्ट्रेलिया के साथ ओडीआई सीरीज होगा, वैसे टेस्ट मुकाबला ओडीआई टेस्ट सीरीज जी हाँ ऑस्ट्रेलिया से जीत करके टीम इंडिया डब्ल्यूटीसी में पहुंच चुकी है, डब्ल्यूटीसी फाइनल में, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंच चुकी है। पिछले बार भी टीम इंडिया खेली थी लेकिन न्यूजीलैंड खिताब जीत ली थी जी हाँ वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का। इस साल जी हाँ उम्मीद है कि टीम इंडिया ये खिताब जीते और एक अच्छा कारनामा करे। वैसे Sanju Samson के बारे में आप लोग क्या कहना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके अपनी राय दें। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।